देखो, पढ़ाई तो हम सबने की है, हम सब स्कूल गए हैं, वहाँ पे जब भी हमारे टेस्ट होते थे हम सबने टेस्ट दिए हैं, नोट्स बनाए हैं, एग्जाम होने से पहले हम तैयारी के लिए खुद का टेस्ट लेते थे और ये सारी चीज़ें शायद हमारे पास अब भी रखी हैं क्योंकि हम इसको याद के तौर पे रखना चाहते हैं। या फिर अभी आप कॉलेज में पढ़ रहे हो, वहाँ पे आप नोट्स बनाते हो, इम्पोर्टेंट प्रिपरेशन करते हो, क्विजेस खेलते हो, तो ये सब आपके पास ज़रूर से होगा। इन सबको ना हम एज अ डॉक्यूमेंट लेंगे। तो डॉक्यूमेंट हम सबके पास होते हैं, बट क्या आप उनसे अर्निंग भी कर सकते हो? तो हाँ, आप उनसे अर्निंग भी कर सकते हो। studypool एक ऐसी वेबसाइट है जहाँ पे आप अपने नोट्स को, अपने क्विजेस को, अपने एग्जाम प्रिपरेशन को अपलोड करके अर्निंग कर सकते हो। पर व्यू पे आपको मिलता है टेन डॉलर। और हाँ, यहाँ पे हर लैंग्वेज वाले नोट्स अपलोड किए जा सकते हैं, चाहे वो तमिल में हो, तेलुगु में हो, मराठी में हो, किसी भी लैंग्वेजेस में आपके नोट्स हो आप अपलोड कर सकते हो। ज़रूरी नहीं है हिंदी या इंग्लिश में ही होने चाहिए, किसी भी लैंग्वेज में हो आप अपलोड कर सकते हो। बस उससे पहले ना आपको अच्छे से सारा सिस्टम समझ लेना है, हर एक चीज़ समझ लेनी है, जिससे जो भी नोट्स आप अपलोड करोगे ना वो डिनाइड नहीं होंगे, उनको कैंसिल नहीं किया जाएगा, रिजेक्ट नहीं होंगी। क्या क्या डूज हैं, क्या क्या डोंट्स हैं, वो सब मैं आपको आगे वीडियो में बताने वाली हूँ। हर एक पॉइंट को बहुत अच्छे से समझना, क्योंकि यार एक व्यू पे टेन डॉलर अर्न करने का चांस है, तो ऑब्वियसली आपको सब कुछ अच्छे से समझ के ही काम करना होगा, अदरवाइज आपकी कोई अर्निंग नहीं होने वाली है। पूरी वीडियो अच्छे से देखना, सब समझना। स्टिल अगर कोई भी डाउट हो, कंफ्यूजन हो तो आप कमेंट कर सकते हो। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो उसको लाइक एंड शेयर जरूर करना, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब भी करना ताकि आपको और ऐसी वीडियोस मिलती रहे related to how to earn money online, work from home job, part time job, make money online and much more. तो चलिए अब जल्दी से हम अपनी वीडियो को करते हैं स्टार्ट।
इसकी लिंक आपको मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन में। जैसे ही आप उस लिंक पे क्लिक करोगे आप डायरेक्ट इस पेज पे पहुंच जाओगे जहां पे आप अर्न कर सकते हो अपने स्टडी डॉक्यूमेंट्स को सेल करके, यानी कि जो भी आपने नोट्स बनाए हैं आप उनको सेल करके अर्निंग कर सकते हो। महीने में आप आराम से पाँच हजार डॉलर की अर्निंग कर सकते हो अपने नोट्स को सेल करके। देखो सिंपल सा फंडा है, आपने अपने नोट्स को यहाँ पे अपलोड कर दिया। अब जब भी कोई स्टूडेंट उसको ओपन करेगा, उसको देखेगा, तो आपको टेन डॉलर की अर्निंग होगी हर बार। जितने व्यूज उतने बार आपको टेन डॉलर की अर्निंग होगी। लाइक आपके नोट्स को पांच बार देखा गया है तो आपको पचास डॉलर की अर्निंग हो जाएगी। ऐसे यहाँ पे आपको अर्निंग होने वाली है। ये वर्क कैसे करता है, सबसे पहले आपको अपने डॉक्यूमेंट अपलोड करनी है। डॉक्यूमेंट यानी कि क्लास नोट्स हो गए, ओल्ड होमवर्क हो गया, या फिर एग्जाम या क्विज की प्रिपरेशन हो गई, वो सारा स्टफ आपको यहाँ पे अपलोड करना है।
उसके बाद इनका सिस्टम चेक करेगा कि आपने सब थोड़ा अच्छे से तो लिखा है ना, मतलब समझ में तो आ रहा है, कहीं ऐसा तो नहीं आपकी राइटिंग बिल्कुल अच्छी नहीं है, वो समझ में ही नहीं आ रही है, ऐसा नहीं होना चाहिए, साफ साफ राइटिंग होनी चाहिए। उसके बाद आपका जो भी डॉक्यूमेंट्स है ना वो अप्रूव हो जाते हैं। उसके बाद जो भी स्टूडेंट studypool पे पढ़ाई करते हैं उनके बीच डॉक्यूमेंट को दिखाया जाता है। जितने भी स्टूडेंट वहाँ पे उसको व्यू करते हैं, ओपन करते हैं, हर बार आपको टेन डॉलर की अर्निंग होती है। ठीक है, ज़रूरी नहीं है कि स्टूडेंट उसको खरीदेगा नहीं खरीदेगा, वो बस उसको ओपन करके देखेगा ना तो भी आपको टेन डॉलर की अर्निंग हो जाएगी। यहाँ पे टॉप कॉन्ट्रीब्यूटर्स हैं जिन्होंने देखो सेवेंटी सेवन थाउजेंड डॉलर से लेकर नाइन्टी सेवन थाउजेंड डॉलर्स तक की अर्निंग कर रखी है। यहाँ पे भी आपको ऑप्शन मिल जाता है सेल डॉक्यूमेंट्स का। अब एक चीज़ और, यहाँ पे अगर आपको सबसे ज़्यादा अर्निंग करनी है ना तो आपको किस टाइप के डॉक्यूमेंट्स बनाने हैं, यहाँ पे आपको एग्जांपल दिया गया है। जैसे कि हो गया introduction to terminology and body organisation study guide, nine page का डॉक्यूमेंट है ये। मान लो कि नोट्स है क्लासरूम में बनवाए या फिर ऑल डॉक्यूमेंट्स हैं, ठीक है। उसके बाद है एल्जेब्रा का, उसके बाद medical surgical nursing notes, scroll down करेंगे, केमिस्ट हो गया, डाइजेस्टिव सिस्टम हो गया। यहाँ पे ट्वेल्व पेजेस हैं और आप देखो three thousand four hundred sixteen dollar की अर्निंग यहाँ से की है। स्क्रॉल डाउन हो गया, creating a student budget guide, physics के एग्जाम के यहाँ पे हो गए notes, health care and nursing के हो गए। तो इन वाले नीश में ना आपको ज़्यादा से ज़्यादा वर्क करना है, अदरवाइज बहुत सारे सब्जेक्ट्स हैं यहाँ पे। आप नीचे देखोगे ना तो account, algebra, art design, article writing, biology, business finance, बहुत सारे यहाँ पे ना आपको सब्जेक्ट्स मिल जाते हैं और ना आपको थोड़े वेल इजी भी मिल जाते हैं। जैसे कि एक्सेल बहुत इजी है, एक्सेल के आप नोट्स बना के कभी भी अपलोड कर सकते हो। और यहाँ पे वेबसाइट डिज़ाइन है, अगर आपको वेबसाइट डिज़ाइन करना आता है तो आप इसके नोट्स बना सकते हो या फिर आप इसके कुछ भी डॉक्यूमेंट सेल कर सकते हो, ठीक है। फॉरेन लैंग्वेज, अगर आपको कोई अलग लैंग्वेज आती है, कोई दूसरी लैंग्वेज आती है तो उसके बारे में आप यहाँ पे नोट्स बना के सेल कर सकते हो। कम्युनिकेशंस हो गया, बहुत सारे लोग ना इंट्रोवर्ट होते हैं, उनको बात करने में थोड़ी हिचकिचाहट होती है, तो उनको मोटिवेट करने के लिए आप कम्युनिकेशंस पे यहाँ पे नोट्स वो कर सकते हो, दे सकते हो, सेल कर सकते हो। तो अब आपको सबसे पहले क्या करना होगा, साइन अप पे क्लिक करना होगा, अपनी ईमेल आईडी डालनी है, यूजर नेम डालना है, पासवर्ड डालना है, अकाउंट को कर लेना है क्रिएट।
या फिर आप गूगल या फेसबुक के थ्रू भी यहाँ पे अकाउंट क्रिएट कर सकते हो। अगर आपका अकाउंट पहले से क्रिएट है तो लॉगिन वाले ऑप्शन पे जाना और अपने अकाउंट में लॉगिन कर लेना। अब अकाउंट क्रिएट करने के बाद या लॉगिन करने के बाद आपको ना इस टाइप का इंटरफेस यहाँ पे देखने को मिलता है। यहाँ पे ना आपको पूरे टिप्स भी बताई गई हैं कि आपको अपनी जो अर्निंग है उसको मैक्सिमाइज करना है तो आपको किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए। एक्सेप्टेड फाइल एक्सटेंशंस कौन से हैं, P N G, J P G, J TIFF, doc, ये सारे ना यहाँ पे एक्सेप्टेड फाइल एक्सटेंशंस है। इसके अलावा आपको यहाँ पे नहीं ऐड करना है। वैसे मेरे ख्याल से तो सारे यहाँ पे आ गए होंगे फाइल एक्सटेंशंस। अब यहाँ पे मैक्सिमाइज अर्निंग का भी बताया है। देखो आपका जो भी डॉक्यूमेंट होना, चाहे वो नोट्स हो, पुराना होमवर्क हो, सारे ना हाई क्वालिटी होने चाहिए। ऐसा नहीं कि यार आप फोटो क्लिक कर रहे हो तो फोटो ब्लर आ रहा है, उसमें कुछ अच्छे से दिख नहीं रहा है, ऐसा नहीं होना चाहिए। सब कुछ अच्छा होना चाहिए, उसकी जो क्वालिटी है ना वो अच्छी होनी चाहिए। उसके बाद है कि आपको ना डॉक्यूमेंट की डिटेल्स ऐड करनी है, जिससे कि क्या होगा, जो स्टूडेंट है अगर आपके नोट्स से मिलते जुलते उनको नोट्स देखने हैं तो उनको उनको फाइंड करने में ना इजी रहे। इससे क्या होगा, इससे ना आपकी जो सेल्स होती है वो 480% बढ़ जाती है। तो अच्छे से लेबलिंग करनी है। ऐसा नहीं है कि आपने फिजिक्स का कोई पुराना होमवर्क डाला है उसमें आपने केमिस्ट्री लिख दिया है, नहीं, अच्छे से आपको सारा काम करना है। उसके बाद है कि मीनिंगफुल होना चाहिए आपका कंटेंट। ऐसा नहीं है कि आपने फिजिक्स लिखी और अंदर कुछ फिजिक्स से मिलता जुलता है ही नहीं, कुछ भी लिख दिया, तो वो नहीं होना चाहिए। मीनिंगफुल कंटेंट होना चाहिए। क्या क्या चीजें हमें नहीं करनी है, लो क्वालिटी कंटेंट नहीं होना चाहिए, बैड टाइटल्स नहीं होना चाहिए, जैसे कि अभी मैंने बताया ना, नोट्स किसी और चीज के हैं, टाइटल आपने कुछ और रख दिया, ये सब नहीं होना चाहिए। जो नोट्स में लिखा हुआ है ना, जिसके बारे में है, वही सेम टाइटल होना चाहिए। डुप्लीकेट कंटेंट नहीं होना चाहिए। कई बार लोग क्या करते हैं कि यहाँ पे जो ऑलरेडी डॉक्यूमेंट्स अपलोड है ना, उनको देख के सेम टू सेम कर देते हैं और फिर यहाँ पे अपलोड कर देते हैं, तो वो सेम नहीं करना है यहाँ पे, ठीक है। डुप्लीकेट कंटेंट नहीं ऐड करना है, कोई भी कॉपीराइटेड कंटेंट आपको अपलोड नहीं करना है। कुछ भी ऐसा कंटेंट जो जिस पे किसी की कॉपीराइट है वो आपको नहीं अपलोड करना है, ठीक है। अब यहाँ पे देखो गुड कंटेंट एग्जाम्पल, यहाँ पे है बैड कंटेंट एग्जाम्पल, जैसे कि इजी ड्राफ्ट है, यहाँ पे क्या है स्टडी गाइड, इन्होंने लिखा ही नहीं कि ये किस बारे में स्टडी गाइड है। यहाँ पे ना इन्होंने हर एक चीज अच्छे से लिखी है, जैसे कि एसे ड्राफ्ट है, क्या क्या है इसमें, strong content with good grammar and references, उसके बाद strong title including school and course, दोनों चीजें हैं इसमें। ये क्या है, सिर्फ स्टडी गाइड लिखा है, इलीगल है या फिर बहुत ब्लरी है, समझ में नहीं आ रहा है अच्छे से।
और इसका जो टाइटल है वो भी अच्छा नहीं है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे ये आ गया मैथ्स का प्रैक्टिस क्विज। ये सारी चीजें ना आपको भी देखने को मिलेंगी, बस आपको अच्छे से ना इनको देखना होता है, एनालाइज करना होता है, जिससे आगे आने वाली जो प्रॉब्लम्स होती है ना वो पहले से ही खत्म हो जाए। मोस्टली ना 90% प्रॉब्लम्स तभी होती है जब हम वेबसाइट को अच्छे से देखते नहीं है, उसको समझते ही नहीं है। यहाँ पे कुछ एफएक्यूज हैं, जैसे कि कितना टाइम लग जाएगा यहाँ पे आपको अपने डॉक्यूमेंट्स को अपलोड करने में। देखो कुछ मिनट से लेकर, कुछ सेकंड से लेकर 10 मिनट तक का टाइम लग सकता है। डिपेंड करता है कि आपने जो फाइल अपलोड की है वो कितनी बड़ी है। अगर आपकी इंटरनेट स्पीड कम है तो भी टाइम लग सकता है, ठीक है। ये सारी चीजें आपको पढ़ लेनी है। एक यहाँ पे ये भी है कि आपके अगर डॉक्यूमेंट डिनाइड कर दिए जाते हैं तो उसका क्या मतलब है। वही चीज़ है जो मैंने अभी आपको बताई ना थोड़ी देर पहले समझाई कि इनकम्प्लीट है आपका नोट्स, इलीगल है, कॉपीराइटेड कंटेंट है, क्वालिटी अच्छी नहीं है, ब्लर दिख रहा है, या फिर आपने टाइटल अच्छे से नहीं लगाया है, तो वो सारे चीज़ें होती हैं जिसकी वजह से आपका जो भी डॉक्यूमेंट है जिसको आप अपलोड करना चाहते हो वो डिनाइड कर दिए जाते हैं, यानी कि उसको रिमूव कर दिया जाता है, मना कर दिया जाता है। तो अब आपको करना क्या है, थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करना है। यहाँ पे आपको ना इस टाइप का ऑप्शन मिलेगा, अपलोड मोर फाइल्स पे आपको क्लिक करना है। अब जो भी आपकी फाइल है ना आपको वो चूज कर लेनी है। फाइल अपलोड हो रही है, जब तक आपकी फाइल कंप्लीटली अपलोड नहीं होती आपको यहाँ से मूव बैक नहीं करना है, ठीक है। सक्सेसफुली एक फाइल यहाँ पे अपलोड हो चुकी है। अब सबसे पहले वो जाएगी पेंडिंग में, ठीक है। उसके बाद क्या होगा, ये चेक करेंगे आपकी फाइल को, अगर वो सही है अपलोड करने के लिए तो फिर आप उसमें एसईओ चेंजेस कर सकते हो, लाइक उसका टाइटल वगैरह सब अच्छे से रख सकते हो। यहाँ पे आ चुका है कि डॉक्यूमेंट रिसीव हो चुका है। दो घंटे से लेकर 48 आवर्स लग सकते हैं इसको प्रोसेस होने में, रिव्यू होने में। उसके बाद आप अपना आगे का काम कंटिन्यू कर सकते हो, लाइक इसका टाइटल वगैरह रख सकते हो, ठीक है। I hope आप अच्छे से सब कुछ समझ चुके हो, कैसे आपको अपलोड करना है वो भी मैंने आपको बता दिया है, क्या क्या अपलोड कर सकते हो वो भी मैंने आपको बता दिया है। और यहाँ पे एक चीज़ और शायद मैंने इंट्रो में भी आपको बताया था, मल्टी लैंग्वेज कंटेंट आप अपलोड कर सकते हो, लाइक किसी भी लैंग्वेज में आपका कंटेंट हो यहाँ पे आप अपलोड कर सकते हो, ठीक है। I hope आपको सब कुछ अच्छे से समझ में आ चुका होगा। अगर स्टिल कोई भी डाउट है तो वो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हो। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो जरूर से इसको लाइक एंड शेयर करना, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब भी करना ताकि आपको और भी ऐसे अच्छे अच्छे इंटरेस्टिंग वीडियोस मिलती रहे related to how to earn money online, work from home job, part time job, make money online and much more. तो चलिए अब एंड करते हैं इस वीडियो को। Thanks for watching this video. अब हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।